Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Desert Viper versus Abu Dhabi Knight Riders UAE T twenty league match जो ही खेला जाएगा दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग इलेवन, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। अगर हम बात करें वेन्यू की, सो दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। अभी तक यहाँ पर एक सौ आठ मैचेस खेले गए हैं, जिसमें चेजिंग टीम ने ज्यादा मैचेस जीते हैं चौसठ बार, और जो एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहता है वो रहता है एक सौ छप्पन का। अगर हम यहां पर इस सीजन के मैचेस देखें, तीन मैचेस हो चुके हैं। जो मैच नंबर वन था उसमें यहाँ पर डीसी ने बनाए थे एक सौ सतासी रन और अबू धाबी की टीम जो है वो हार गई थी तिहत्तर रन, वन साइडेड ये मैच हार गए थे। और जो फिर बाकी के दोनों मैचेस हुए हैं, यहाँ पर मैच फोर हुआ था जिसमें एक सौ पैंतालीस रन आसानी से चेज हो गए थे। और अगर आप मैच फाइव भी देखो, वो भी जो है एक सौ बयासी रन बनाए थे डीसी ने और गल्फ जायंट्स ने वो भी चेज कर लिया था। तो चेजिंग ग्राउंड माना जाता है, चेजिंग करना यहाँ आसान रहता है। तो आप ग्रैंड लीग में स्पेशली चेजिंग टीम के फेवर में आप जो है अपनी ग्रैंड लीग की टीम्स बना सकते हैं। अगर हम बात करें एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर का, तो वो यहां पर जो है एक सौ छप्पन का रहता है। अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पे जरूर जुड़ जाइएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हमारे नाम के। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। बात करते हैं दोनों टीम्स की, तो दोनों टीम्स में चेंजेस होने वाले हैं आ, क्योंकि यहां पर जो है श्रीलंका के प्लेयर्स जो हैं वो सीरीज इंडिया से सीरीज खेलकर यहां पर आ गए हैं। सो काफी श्रीलंका के प्लेयर आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। डेजर्ट वाइपर्स की तरफ से एलेक्स हेल्स ओपन करेंगे। यहाँ पर मुस्तफा लास्ट मैच में ओपन करने आए थे आ, तो उनके साथ या टीम जो है मुनरो के साथ भी करा सकती है। फिर सैम बिलिंग्स है, बेनी हावल है, रदरफोर्ड है, टॉम कुरन है। यहाँ पर हसरंगा जो है वो डायरेक्ट आज का मैच खेल सकते हैं, या तो टाइमल मिल्स की जगह या कॉकटेल की जगह। अली नसीर हैं और गस एटकिंसन आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। Abu night Abu Dhabi Knight Riders की तरफ से बात करें सो पॉल स्टर्लिंग जो है वो इंटरनेशनल ड्यूटीज पर चले गए हैं। सो ओपन आज जो है चेंज होने वाला है ओपनर, तो चांसेस हैं कि केनार्ड लुइस को टीम खिला सकती है ओपनिंग पे, और यहां पर जो है फिर वो विकेट कीपिंग भी कर लेते हैं। सो उनकी जगह जो है कॉर्नर की जगह जो है डिसिल्वा को भी खिलाया जा सकता है और असलंका का भी ऑप्शन है, या फिर टीम चाहे तो इंग्राम और किंग से ओपन करा के डिसिल्वा यहां पर खिला ले और जो है डिसिल्वा के साथ जो है असलंका को भी खिलाया जा सकता है। आंद्रे रसल है, अकील हुसैन है, रवि रामपॉल है, फरीद हैं, अली खान और मतीउल्लाह खान, ये प्लेयर आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। अगर बात करते हैं डेजर्ट वाइपर की, तो यहां ओपन करेंगे एलेक्स हेल्स। लास्ट मैच खेलकर आए हैं, एक सौ बाईस पॉइंट देकर आए हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन, ठीक है, क्योंकि काफी ज्यादा बैट ऑलराउंडर हैं इसमें जो काफी जो है स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन होंगे।
सो जिसके चलते एलेक्स हेल्स को लोग इग्नोर कर सकते हैं as a captain vice captain. So grand league में तो ट्राई कर ही लेना है, अगर बैटिंग सेक्शन से चाहते हो सो आप जो है स्मॉल लीग में भी एलेक्स हेल्स को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। लास्ट मैच में 122 पॉइंट्स देकर आ रहे हैं। रोहन मुस्तफा आपके लिए जो है एक ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकती है। लास्ट मैच में 22 पॉइंट्स दिए हैं, लेकिन अगर ओपन कर जाए, ठीक है ना, तो फिर भाई आप इनको स्मॉल लीग में कंसीडर कर सकते हो। तो ये जो है क्योंकि बैटिंग ऑर्डर चेंज होता है, तो अगर बैटिंग फर्स्ट आती है डेजर्ट वाइपर की और आपको एंड में पता चल जाए कि भाई रोहन मुस्तफा ओपन कर रहा है, ठीक है, तो आप उन्हें स्मॉल लीग में कंसीडर कर सकते हो। रिस्क रहेगा तब भी, बट किया जा सकता है। अदरवाइज ग्रैंड लीग में तो ऐसा नॉर्मल प्लेयर ट्राई कर ही लेना है। Colin Munro, Colin Munro last match में आते ही आउट हो गए थे। इस मैच में एक अच्छी पिक बनेंगे क्योंकि प्लेयर काफी अच्छे हैं। लास्ट मैच में कुछ पॉइंट नहीं दिए, माइनस टू हो गए थे, यानी कि दो पॉइंट ही रह गए थे वो। प्लेयर अच्छे हैं, बैटिंग फर्स्ट करते हुए इंपॉर्टेंट रहेंगे। सैम बिलिंग्स लास्ट मैच में जो है इकहत्तर रन की मतलब इकहत्तर पॉइंट्स देकर आ रहे हैं, अच्छा अच्छे पॉइंट्स देकर आ रहे हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन में बहुत अच्छे ऑप्शन भी अवेलेबल नहीं है, तो एक आपके लिए स्मॉल लीग के लिए एक सेफ पिक बिलिंग्स बन जाते हैं। रदरफोर्ड लास्ट मैच में कुछ एक ही पॉइंट दिया था, यानी कि टोटल पांच। आ, इन्हें आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो क्योंकि ये बड़े बड़े शॉट्स लगाते हैं, सो किसी भी मैच में बैटिंग फर्स्ट करते हुए आपको जो है अच्छे खासे पॉइंट्स दे सकते हैं, लेकिन वो दस में से एक दो बार ही होगा, मैक्सिमम जो है कम पॉइंट्स रहते हैं। तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में तो है ये खिलाड़ी रिस्की रहता है। बेनी हावल लास्ट मैच में तैंतीस पॉइंट देकर आ रहे हैं। बॉलिंग फर्स्ट करते हुए बेनी हावल अच्छी पिक रहेंगे क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग कर लेते हैं। सो भाई डेथ बॉलर है और इनके पास ना स्लोअर वंस है जिसकी वजह से विकेट्स भी निकाल लेते हैं और जो है बैटिंग से भी अच्छा कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। तो बैटिंग अगर आती है पहले बॉलिंग तो उसमें आप इसे अपनी स्मॉल लीग में कंसीडर कर सकते हैं। टॉम कुरैन इंपॉर्टेंट रहेंगे, लास्ट मैच में सैंतीस पॉइंट देकर आ रहे हैं, डेथ में बॉलिंग करते हैं, प्रॉपर डेथ बॉलर हैं और प्लस जो है आपको बैटिंग से भी अच्छा कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। तो इन्हें ग्रैंड लीग में भी आपने कैप्टन ट्राई कर लेना, captain vice captain grand league में, और स्मॉल लीग में भी बॉलिंग फर्स्ट करते हुए कैप्टन वाइस कैप्टन किया जा सकता है। कॉकट्रेल है, जहां पर जो है उनतीस पॉइंट्स इन्होंने दिए थे। पावर प्ले में यूजुअली बॉलिंग डालते हैं, लास्ट लास्ट टाइम जो है डेथ में भी बॉलिंग करवाई गई थी। सो ट्राई कर सकते हो बॉलिंग फर्स्ट करते हुए इनको, ठीक है ना, बॉलिंग फर्स्ट करते हुए कॉकट्रेल को आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन पहली प्रेफरेंस जो है वो टॉम कुरैन को देनी है। यहां पर हो सकता है हसरंगा किसी प्लेयर की जगह खेल जाए, अगर यार हसरंगा खेल रहे हैं तो भाई आपकी टीम में होने ही होनी चाहिए, और हसरंगा तो स्मॉल लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की भी चॉइस रहते हैं। टाइमर मिल्स लास्ट मैच में तिरालीस पॉइंट्स देकर आ रहे हैं। अगर देखो यहां पर टॉम कुरैन और टाइमल मिल्स ये दोनों है ना डेथ बॉलर हैं, तो अगर बॉलिंग आती है पहले, ठीक है ना, बॉलिंग आते हुए ये दोनों खिलाड़ी आपकी टीम में होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये डेथ में विकेट्स निकाल लेते हैं। अगर चेस करती है टीम तो मतलब बाद में आती है बॉलिंग, तो टाइमल मिल्स को आप फिर भी इग्नोर किया जा सकता है। अली नसीर है, लास्ट मैच में कुछ खास मौका इन्हें मिला नहीं, वैसे बैट्समैन ही है, ठीक है ना, तो जो है ग्रैंड लीग में अगर या इग्नोर भी कर सकते हो इस खिलाड़ी को। गस एटकिंसन है, हो सकता है ये रिप्लेस हो जाए क्योंकि हो सकता है इनकी जगह हसरंगा आ जाए। लास्ट मैच में उनतीस पॉइंट्स दिए थे, खेलते हैं सो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। डेथ बॉलर टॉम कुरैन तो है ही, यहाँ पर बेनी हावल है, टाइमर मिल्स हैं और इवन कॉकट्रेल भी हैं, सो काफी डेथ बॉलर हैं, लेकिन जो है टाइम यहाँ पर टॉम कुरेन है, टाइमल मिल्स में लिखना यहाँ पर भूल गया, तो आप टाइमल मिल्स और कुरेन को मान के चलिए वैसे, लेकिन लास्ट मैच में जो है कॉकटेल का यूज कर लिया था डेथ में। बात करते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की, तो यहाँ पर एलेक्स हेल्स हैं, कॉलिन मुनरो हैं, बिलिंग्स हैं, हॉवेल हैं, टॉम कुरन हैं, टाइमल मिल्स और वनिंदु हसरंगा जो है टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं यहाँ पर Abu Dhabi Knight Riders की, सो हो सकता है यहाँ पर केनार्ड लुइस ओपन कर जाएं, करते हैं तो भाई एक अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो ट्राई कर सकते हो, रिस्की पिक रहेगी क्योंकि चलते हैं तो मार जाते हैं, अदरवाइज आउट हो जाते हैं। बिलिंग्स जो है वो एक ज्यादा रिलायबल प्लेयर है, बट ये रिस्की खिलाड़ी रहेगा। अगर जो रिस्क लेना चाहता है या स्पेशली मिनी ग्रैंड लीग वगैरह खेलता है उसमें अगर खेलते हुए नजर आए तो ट्राई कर सकते हो। कॉलिन इंग्राम दो मैच में दोनों में फ्लॉप हुए हैं, दस दस पॉइंट दस दस पॉइंट और तेरह पॉइंट, बट प्लेयर अच्छे हैं, आप इन्हें ट्राई करना चाहते हो तो स्मॉल लीग में लिया जा सकता है, डिफरेंशियल खिलाड़ी आपके लिए बन जाते हैं। ब्रेंडन किंग ये भी खिलाड़ी फ्लॉप रहा है, सोलह पॉइंट और इक्कीस पॉइंट इस मैच में ओपन कर सकते हैं और ओपन पे आमतौर पे किंग अच्छा कर जाते हैं, सो अगर ओपन करते हैं तो आप स्मॉल लीग में कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पर कॉर्नर हैं जो विकेट कीपिंग कर रहे हैं, चौदह और सात पॉइंट इन्होंने दिए हैं, आप इन्हें ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। हो सकता है अगर केनार्ड लुइस को टीम खिला ले तो हो सकता है इनकी जगह फिर डिसिल्वा आ सकते हैं, डिसिल्वा आते हैं तो इंपॉर्टेंट है, स्मॉल लीग में कंसीडर कर लेना है। असलंका खेलते हैं, हो सकता है यहां पर यहाँ इंग्राम की जगह असलंका को खिला लिया जाए, है ना, तो असलंका भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेकिन जहां पर जो है डिसिल्वा खेलते हैं वो ही मेरे हिसाब से ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन देते हैं। अब आ जाता है इनका मिडिल ऑर्डर या लोअर ऑर्डर आप कह सकते हो, जो बहुत ही बढ़िया ऑलराउंडर है। तीन ऑलराउंडर तीनों ही मस्ट पिक बन जाते हैं। यहाँ पर रसल इंपॉर्टेंट रहेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन की choice, Sunil Narine captain vice captain की चॉइस। देखो ये दोनों खिलाड़ी बेस्ट चॉइस रहेंगे इस मैच के कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। बात बात करते हैं अकील हुसैन। अकील हुसैन आपके लिए ट्रम्प कार्ड पिक होगी क्योंकि लास्ट मैच में तीस और उससे पहले सात पॉइंट, तो इसी वजह से लोग ट्राई नहीं करेंगे, लेकिन ये प्लेयर बहुत अच्छा है, स्मॉल लीग के लिए आपके लिए आज की मैच की ट्रम्प कार्ड पिक जो है खिलाड़ी साबित हो सकता है। रवि रामपॉल ने दोनों मैच में अभी तक अच्छे पॉइंट्स दिए, छियालीस और साठ। अगर पहले बॉलिंग आती है, क्योंकि डेथ बॉलर हैं, तो पहले बॉलिंग आते हुए ज्यादा इंपॉर्टेंट ही रहते हैं as compare to second innings, तो पहले ही बॉलिंग करें अगर आती है तो आपने इनको जरूर अपनी टीम में कंसीडर कर लेना है। फरीद की बात करें, दो मैच खेले हैं, 26 और 11 पॉइंट्स, 26 और 18 पॉइंट्स इन्होंने दिए हैं। ग्रैंड लीग में मल्टीपल टीम्स लगा रहे हो सो एक आधी टीम में ट्राई कर सकते हो। अली खान ने 12 और चौवन पॉइंट्स, ये भी डेथ में इन्होंने बॉलिंग कराई है तो खेलते हुए नजर आते हैं, तो बॉलिंग फर्स्ट में रिस्क लेना हो तो ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज ग्रैंड लीग के लिए ज्यादा बेटर रहेंगे। मतीउल्लाह खान लास्ट मैच खेले थे, छह पॉइंट्स इन्होंने दिए थे, आ, अगर हो सकता है इनकी जगह जो है चेंजेस हो सकते हैं टीम में। डेथ बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पर जो है रवि रामपॉल है, और रसल हैं, ये दोनों होने चाहिए, लेकिन लास्ट मैच में अली से भी बॉलिंग डेथ में करवाई गई थी तो उनको भी आप ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर की। सो यहाँ पर किंग है, सुनील नारायण है, रसल है और यहाँ पर अकील हुसैन और Ravi Rampaul. Small league captain vice captain की बात करें, बेस्ट कॉम्बिनेशन यही रहेगा, चाहे आप ऐसे कर लो चाहे ऐसे कर लो, ठीक है ना। रसल और नारायण का, यहाँ पर हेल्स और टॉम कुरन को भी आप ट्राई कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर हसरंगा खेलते हुए नजर आए तो ग्रैंड लीग में जरूर कैप्टन ट्राई कर लेना है। अकील हुसैन, मुनरो या किंग को भी आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की teams. So wicket keeping section है, बिलिंग्स है और यहाँ पर कॉर्नर है। हो सकता है लुइस आपको खेलते हुए नजर आ जाए, मैंने अभी के लिए यहाँ पर बिलिंग्स को अपनी टीम में रखा है। बैटिंग सेक्शन से बात करें, पॉल स्टर्लिंग अवेलेबल नहीं है, एलेक्स हेल्स को मैंने लिया है, मुनरो को लिया है, किंग और इंग्राम दोनों ही अच्छी पिक हैं, लेकिन जो है दोनों ही फॉर्म में नहीं है। यहाँ पर डिसिल्वा खेलते हुए नजर आ जाए तो डिसिल्वा को हम अपनी टीम में रखेंगे। असलंका खेल जाए तो वो भी एक अच्छी चॉइस बन सकती है। अभी के लिए हमने किंग को अपनी टीम में रखा है। ऑलराउंडर सेक्शन में रसल, नारायण और टॉम कुरन तीनों को हमने अपनी टीम में रखा है। यहां पर हसरंगा खेलते हुए नजर आ जाए सो फोर्थ पिक अपन अपनी जो है हसरंगा हो जाएगी। बेनी हावेल और मुस्तफ़ा आपके लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकती है। मुस्तफ़ा हो सकता है अगर ओपन दोबारा कर जाएं अच्छे पॉइंट्स दे सकते हैं, और हसरंगा अगर आते हैं तो बेनी हावेल और जो है मुस्तफ़ा दोनों का सिलेक्शन और कम होएगा, क्योंकि फिर हसरंगा का बढ़ जाएगा। और ये दोनों प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, स्पेशली बेनी हावल काफी अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन अभी के लिए बेनी हावल को लिया है, बट हसरंगा आएंगे तो हसरंगा को तो मिस हम नहीं करने वाले हैं। बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में, सो अकील हुसैन को लिया है, रवि रामपॉल को लिया है। यहाँ पर जो है कॉकट्रेल है, टाइमर मिल्स हैं, अली खान है, एटकिंसन है, मतीउल्ला खान है, कुमारा है, लहीरू कुमारा बहुत अच्छी बॉलिंग डाल रहे हैं, अगर खेलते हुए नजर आ जाए तो हम उनको अपनी टीम में रखेंगे, लेकिन अभी के लिए टाइमर मिल्स को हमने अपनी टीम में रखा है। सो ये बन जाती है स्मॉल लीग की टीम। डेफिनेटली चेंज होने वाले हैं क्योंकि श्रीलंका के प्लेयर वापस आ गए हैं, तो देखते हैं कौन कौन खेलेगा, सो वो हमें अपनी टीम में लेने होंगे। तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सो जल्दी से जुड़ जाना है। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। मैंने कैप्टन जो है रसल को किया है, वाइस कैप्टन मैंने नारायण को किया है। रिवर्स भी कर सकते हैं, टॉम कुरैन, हेल्स अगर हसरंगा खेलते हुए नजर आए तो उन्हें भी आप कर सकते हैं। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की, सो दो टीम्स क्रिएट करी हैं, ये भी जो है अपडेटेड टीम्स में आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा क्योंकि चेंजेस इसमें भी होंगे। अभी के लिए हमने दो टीम्स क्रिएट करी है। टीम नंबर वन ये बन जाती है जिसमें हमने इंग्राम को भी रखा है, मुस्तफ़ा को भी रखा हुआ है, अली खान को भी रखा हुआ है। टीम टू की बात करते हैं, सो नारायण को कैप्टन किया है, हेल्स को वाइस कैप्टन किया है। इस टीम में हमने चार बॉलर ट्राई करे हुए हैं और यहाँ पर एटकिंसन को लिया है और कॉलिन इंग्राम को भी लिया हुआ है। सो ये बन जाती है टीम टू। आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से बेस्ट चॉइस कैप्टन कौन होने वाली है, और साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best guys.